नमस्कार व्यूअर्स, आईना शो की स्टोरी में बिल्कुल नया ही ट्विस्ट देखने को मिलेगा, क्योंकि अब यहाँ पर जो सुनैना है वो जानेगी अपने अस्तित्व की सच्चाई। एक तरफ तो सुनैना पूरी तरह टूट जाती है, नमन सिंह से दूरियां भी बनाना चाहती है, क्योंकि जब उसके सामने अस्तित्व का राज खुलेगा तो सोच रही होती है कि मैं नमन जी की ज़िंदगी बर्बाद नहीं कर सकती हूँ, मेरा उनसे दूर होना ही बेटर रहेगा। तो यहाँ पर वो जानबूझकर नमन के दिल में अपने लिए नफरत पैदा करने लगेगी। दूसरी तरफ अब जो पंकजा है वो राजकुमारी को सारी सच्चाई बताने वाली है कि जिसे तुम अपने घर की बहू बनाकर लेकर जाना चाहती हो, असल में वो इसके लायक नहीं है, क्योंकि वो आम लड़की नहीं, न ही लड़का, बल्कि वो एक किन्नर है। तो अब राजकुमारी खुद ही सुनैना को किन्नरों के हवाले करते हुए नजर आएगी, जिसकी वजह से अब सुनैना की ज़िंदगी बर्बाद होने वाली है। उसकी ज़िंदगी में उसकी खुशियों पर लग चुका है किन्नर नाम का ग्रहण। अब जो नमन है वो कैसे करेगा सुनैना की रक्षा।